चलिए एक एडवांस सवाल लेते हैं। देखो कुछ बच्चे बोल ये भी सोच सकते हैं सर बहुत लेंदी ले जाते हो आप टॉपिक को, लेकिन ये चैप्टर ना सभी से कनेक्टेड हो जाता है, इसलिए मुझे करना पड़ रहा है। एक एडवांस सवाल लेते हैं, लेते हैं टेन प्लस में फोर लेते हैं, ठीक है, टेन प्लस में फोर, और अभी कॉल्स इन एडवांस वगैरह तो मैं डाल ही नहीं रहा इसमें। टेन प्लस में फोर, चलिए सर टेन प्लस में फोर, अरे ये बहुत बड़ा कर दिया। यहाँ मान लेते हैं कि तीन रुपये, यहाँ मान लेते हैं चार रुपये, कितने हो गए चार तीन सात, यहाँ मान लेते हैं तीन रुपये, कितने हो गए दस, और यहाँ मान लेते हैं दो रुपये, दो ही होंगे ना, ओके चार मान लिया, ठीक है। अब प्रीमियम का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा हूँ मैं, प्रीमियम का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा हूँ मैं, और एक को फेल नहीं करेंगे हम, दो तीन व्यक्ति को फेल कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे प्रीमियम है, यहाँ पे प्रीमियम है to share capital and to security premium. Although यहाँ पे भी मैं रख सकता था एक रुपये, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है, वो आप समझ जाओगे, एक बेसिक समझ जाओगे। सर यहाँ पे है एक रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम और दो रुपये शेयर कैपिटल, और यहाँ पे आप समझ ही गए क्या बनने वाला है, एक रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम और तीन रुपये, ठीक है ना, चार हो गए, सब कुछ सही चल रहा है। अब हम फेल करते हैं, किसी व्यक्ति को लाते हैं, मिस्टर एक्स फेल हो गया, कितने शेयर से, दो सौ शेयर, उससे हमने मौका ही मौका, मौका ही मौका, और यहाँ share forfeiture हुआ, ठीक है। मतलब वो दो सौ शेयर पे फेल हुआ, हम आगे तक उससे मांगते गए और फिर लास्ट में share forfeiture किया। जैसे ही यहाँ पे आए तो एक व्यक्ति और आ गया मिस्टर वाई, ये भी फेल हो गया तीन सौ शेयर, इस वाई को मैंने कोई मौका नहीं दिया, इस वाई को मैंने कोई मौका नहीं दिया, इसका यहीं share forfeiture हो गया। समझ रहे हो मेरे सवाल को? इस वाई को कोई मौका नहीं दिया, मैंने यहीं फोरफीचर कर लिया। अब आ जाते हैं सर, अब आ जाते हैं मिस्टर जेड, इसके पास 400 शेयर और ये यहाँ फेल हुआ, तो आप समझ सकते हैं कि यहीं पे share forfeiture हो सकता है इसका, ठीक है। अब कितने शेयर हो गए? 200, 300, 400, टोटल कितने हो गए? 900 हो गए। अब री इशू ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पे कुछ पॉइंट लेना चाहता हूँ, हालाँकि टाइम वक्त लग जाए लेकिन समझ में आ जाए। री इशू किए मैंने टोटल, बड़ा मज़ेदार सवाल बनाते हैं इसे, एक बोर्ड पे पूरा मिला है तो पूरा बनाते हैं। री इशू किया है हमने, मान लेते हैं कि हमारे पास था 2, 3, 5 और 4 9, री इशू मैंने किया है 800, 800 करें नहीं 700 करते हैं, थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए 700 share at the rate, at the rate कितने का sir? At the rate nine rupees का, और इंटरेस्टिंग कितने का? एट द रेट 9। अब सवाल आता है सर कि जो ये आपने री इशू किए हैं ये किसके हैं री इशू? 700 शेयर किसके हैं? तो मैं बता देता हूं, यहां पे जो मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स है उसके 200 शेयर हैं, और सर मिस्टर वाई है, मिस्टर वाई है उसके भी 200 शेयर हैं सर, और सर मिस्टर जेड है उसके कितने बच गए? 300। मैं बता रहा हूं ये बातें आपको सवाल में भी गिवन होगा ऐसे ही, 300 है। और मैं लास्ट वाले के लिए 300 ना बोल के बैलेंस बोल दूं, बोल सकता हूं मैं बैलेंस मिस्टर जेड का, ऐसे भी मैं बोल सकता हूं, वो आपको दिमाग लगाना है, ठीक है ना। यानी सर इसके पूरे फुल्ली इशू, इसके पार्टली और इसके भी पार्टली इशू। तो हम बड़े ध्यान से एक एक शेयर का फोरफीचर करने वाले हैं और एक एक शेयर को री इशू भी करने वाले हैं। सवाल हमने थोड़ा बड़ा बड़ा लिख के इसको कर दिया छोटा। क्लियर है क्वेश्चन? हर बच्चे को क्लियर है तो हम आगे बढ़ जाएं। और इस सवाल में आपके सारे इफ बट क्लियर हो जाने चाहिए मेरे हिसाब से तो, अगर इसमें नहीं होता तो फिर तो दिक्कत है। क्वेश्चन हर बच्चे को क्लियर है, फटाफट कमेंट में बता दीजिए जो मैंने सामने क्वेश्चन बोला है क्लियर है तो हम आगे बढ़ें इसमें।
क्लियर है? चलिए, कुछ बच्चे बोल देते हैं तो उसी को मैं अजम्पशन लेके आगे बढ़ रहा हूँ। अब मैं एक एक करके ध्यान से, बड़े ध्यान से फोरफीचर करूँगा। पहले मैं कहानी खत्म करूँगा किसकी? एक्स की। एक्स का फोरफीचर करते हैं। तो हम करेंगे शेयर कैपिटल। कुछ बच्चे बोलेंगे सर इकट्ठा कर दें तो गलती के चांसेस बढ़ जाएँगे आपके। Share capital, share capital account debit to to. अब शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट, अब सबसे पहले तय करना होगा कि शेयर कैपिटल में कितना डेबिट, इससे सारा मौका दिया गया तो कितने, 200 गुना में यानी इनटू में 10, 2000। सर क्या यहाँ पे शेयर कैपिटल को हम डेबिट करेंगे? तो अब हमें, सॉरी, सिक्योरिटी प्रीमियम को डेबिट करेंगे। अब हमें चेक करना होगा। सर क्या चेक करना होगा? चेक ये करना होगा क्या हमारे पास ये फेल कहाँ कहाँ हुआ, प्रीमियम पे फेल हुआ या नहीं हुआ। जी हाँ, यहाँ भी प्रीमियम पे फेल है, जी हाँ यहाँ भी प्रीमियम पे फेल है, और जी हाँ यहाँ भी प्रीमियम पे फेल है, यानी सभी प्रीमियम पे फेल हो गया। तो हमें इसका सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट को डेबिट करना होगा, यानी जहां जहां प्रीमियम पे फेल हुआ सबको जोड़ लेंगे, दो रुपये, एक रुपये, तीन रुपये और एक चार रुपये। तो सर इसका जो अमाउंट आएगा वो आएगा चार के हिसाब से, और वो आ जाएगा आठ सौ रुपये। और to share forfeiture, sir to share forfeiture, forfeiture जितना पैसा भाई तूने दिया है उतना ही तो फोरफीचर करेंगे। इसने सिर्फ तीन रुपये दिया है तो दो सौ गुणा में तीन, दैट इज हमारा छः सौ रुपये। और to calls in arrear, to calls in arrear, calls in arrear, sir calls in arrear में सारा आ जाएगा। यहाँ पे चार रुपए नहीं दिए, यहाँ पे तीन नहीं दिए, यहाँ पे चार, यानी सर कॉल्स इन arrear में प्रीमियम को ऐड करके दिखाया जाता है अगर फेल हुआ है तो। तो कितने हो गए, चार तीन सात और चार ग्यारह, तो सर दो सौ गुना में दो सौ गुना में ग्यारह, दैट इज आपका बाईस सौ। तो ये आपके बन गए पहले की कहानी। अब इसके भी री इशू कर देते हैं। कैपिटल रिजर्व सबका इकट्ठा भेजूंगा मैं, ठीक है, पहले मैं री इशू कर देता हूँ। तो सर री इशू करते हैं इसका। री इशू कैसे होगा, बैंक में पैसा या री इशू भी इकट्ठा ही कर देंगे, है ना, एक ही साथ तो करना है, सात सौ इंटू में नाइन, तो री इशू भी इकट्ठा करने वाले हैं और कैपिटल रिजर्व भी इकट्ठा करने वाले हैं, ठीक है। चलिए एक्स का कहानी खत्म। अब वाई को लेके आते हैं दूसरे कलर में।
मिस्टर वाई वाई अब इसका करेंगे share capital account debit, share capital account debit. अब देखते हैं वाई का चेक करते हैं, वाई यहाँ फेल हुआ मतलब प्रीमियम का पैसा नहीं दिया, यहाँ भी फेल हुआ प्रीमियम का पैसा नहीं दिया। अरे यहाँ तो फेल ही नहीं हुआ क्योंकि उससे हमने आगे बढ़ने ही नहीं दिया, और ये वाला पे कर चुका है, ये प्रीमियम पे कर चुका है, तो क्या इसका सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट होगा? सर हाँ, इसका सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट होगा। सर कितना सिक्योरिटी प्रीमियम, पहले कैपिटल की बात कर लेते हैं। इससे यहीं तक मांगा गया है तीन, चार और तीन, तो यहाँ ये भी कैपिटल तीन रुपए और ये भी कैपिटल पांच रुपए और ये भी कैपिटल दो, सात रुपए, तो कितने होंगे इसके? तीन सौ इंटू में सात, that is इक्कीस सौ रुपए। बताइए कोई डाउट? अब प्रीमियम का पैसा, जो पैसा प्रीमियम का दे चुका है उसको तो हम दिमाग से निकाल ही दे के फोरफीचर पे इंपैक्ट डालेगा, लेकिन जो नहीं दिया और वहां फेल भी हुआ है तो उसको लेंगे। तो सर ये वाला नहीं दे रहा और यहाँ फेल है, यानी सर तीन सौ गुना में तीन सौ गुना में एक, और वो आएगा सिर्फ तीन सौ रुपये और टू share forfeiture. जो पैसा भाई इसने दिया वो फोरफीचर, और फोरफीचर सिर्फ सिर्फ कैपिटल का पैसा होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो एक तीन रुपए और एक दो रुपए, ये तो प्रीमियम का पैसा दिया और यहां तो फेल ही हो गया पांच, तो ये आएगा तीन सौ गुना में पांच, that is आपका पंद्रह सौ। और अगली बात, calls in arrear, calls in arrear, sir कहाँ एक ही जगह पे तो फेल था तीन सौ, तो तीन सौ गुना में तीन यानी नौ सौ रुपये, आपका चौबीस सौ रुपये टोटल मैच हो जाता है ये इस तरीके से। आपका जिसका भी डाउट है बता दीजिए, तभी मैं आगे बढ़ूंगा इसमें। जिसका भी डाउट है बताइए, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। दो के फोरफीचर हो गए। सर दिख नहीं रहा, ठीक है दिखा देते हैं अभी इसको थोड़ा सा। अब चेक करिए, अब दिख रहा होगा आपको। नाउ क्लियर है? नाउ क्लियर है? पहले विजिबिलिटी बताइए, फिर मैं दोबारा बता दूंगा। सिक्योरिटी प्रीमियम एक बार फिर देखिए, मेरे वर्ड को सुनिएगा। अगर आपने प्रीमियम का पैसा दे दिया तो कोई रोल नहीं है आपका। share forfeiture में सिर्फ जाएगा कौन सा पैसा? शेयर कैपिटल का। दो बातें, अगर प्रीमियम का पैसा नहीं दिया है तो फोरफीचर के टाइम पे डेबिट भी होगा। मैं तीन ही बातें बोल रहा हूं, मैं तीन बातें बोल रहा हूं, इसको देखिए। नंबर वन, अगर आपने प्रीमियम पेड कर दिया है तो सर share forfeiture में ओनली जाएगा हमारा शेयर कैपिटल। नंबर दो, अगर आपने प्रीमियम नहीं दिया है, नॉट पेड, तो सर share forfeiture में ये डेबिट हो जाएगा। लेकिन सर ऐसा नहीं कि जितने सवाल में प्रीमियम है सबको, जहां जहां उसके कैटेगरी के हिसाब से, ठीक है। तो इस पॉइंट में क्या था भाई, आ जाओ भाई मिस्टर, कौन है ये, कौन है ये, जेड, नहीं जेड नहीं, अभी तो इस पे आ जाते हैं, मिस्टर वाई, ठीक है, ध्यान दीजिए। मिस्टर वाई क्या कहता है कि मैं 300 शेयर के पैसे नहीं दूंगा, यानी मिस्टर वाई 300 शेयर के पैसे नहीं दे रहा, और कहां नहीं दे रहा, इस जगह नहीं दे रहा। तो भाई, और इसके बाद मिस्टर वाई को मैंने बोला बस तुमसे हम आगे नहीं मांगेंगे, तुम्हारे यहीं share forfeiture कर लेंगे। वाई ने बोला अच्छा कोई बात नहीं। अब वाई का हम डिटेल करेंगे, तो वाई का यहां से यहां तक कैटेगरी किया गया है, तो वाई का शेयर कैपिटल कितना डेबिट होगा, कैपिटल कैपिटल छांट लो पहले, तीन रुपए और दो पांच रुपए, और इसमें तो दो था, इसके आगे का तो जाएंगे नहीं, तो दो, दो और दो चार और तीन सात रुपए। तो दैट्स वाई यहाँ पे कैपिटल डेबिट हो गया हमारा कितना सर, सात रुपए का। अब सिक्योरिटी प्रीमियम, सर ये वाला तो वाई ने प्रीमियम दे दिया तो इसका कोई रोल नहीं है, ये वाला वाई से मांगा गया था और इसने प्रीमियम दिया नहीं तो ये प्रीमियम डेबिट होगा, और यहां तक तो वाई को पहुंचने नहीं दिया तो प्रीमियम डेबिट कौन सा होगा, सिर्फ ये वाला होगा। तो इसलिए प्रीमियम डेबिट कितना हुआ, 300 मल्टीप्लाई बाय वन। अब आ जाते हैं फोरफीचर, जितना पैसा वाई ने दिया वही फोरफीचर करेंगे। तो वाई ने ये भी चार दिए और ये भी तीन दिए, लेकिन मैंने आपको बताया कि फोरफीचर सिर्फ कैपिटल होता है, तो तीन और दो पांच, ये पांच है, कैसे बना, तीन प्लस में दो पांच। कॉल्स इन arrear, सर यहां पे arrear है तीन रुपए का, तो ये आ गया। बताइए समझ में आया कि नहीं आया, क्लियर है? अब मैंने पूरा बता दिया, बताइए क्लियर है? बताइए आपको क्लियर है सभी को क्या करने जा रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब आ जाया जाए कहां सर, जेड पे, मिस्टर जेड, मिस्टर जेड, चलिए sir mister Z, mister Z है, यहां फेल हुआ और बाकी सब कुछ देता गया। तो सबसे पहले share capital, share capital account debit. Sir share capital में तो पूरे दस जाएंगे, कितने शेयर हैं, चार सौ इंटू में टेन, दैट इज आपका चार हजार।
और अब बात बारी आती है सिक्योरिटी प्रीमियम को डेबिट करने का। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट होगा? तो जवाब अगर ये फेल हुआ है देने में तो होगा। एक यहाँ प्रीमियम था दे दिया, ये वाला तो डेबिट नहीं होगा। एक यहाँ प्रीमियम था दे दिया, ये भी डेबिट नहीं होगा। एक यहाँ प्रीमियम था नहीं दिया तो ये वाला डेबिट होगा। तो यहाँ पे कितना आएगा सर? 400 गुना में एक, यानी चार सौ रुपए। अब बारी आती है टू share forfeiture. चलिए सर, share forfeiture में वही पैसा आएगा, सिर्फ कैपिटल का जो इसने दिया होगा वही पैसा आएगा जो इस कैपिटल का पैसा किसने दिया होगा, जेड ने दिया होगा। तो सर कैपिटल का पैसा ये वाला तो दिया नहीं, यहाँ पे कैपिटल का पैसा दिया कितना, दो रुपए, यहाँ कैपिटल का पैसा दो, चार रुपए, और यहाँ कैपिटल का पैसा तीन, तो सात रुपए। तो सर ये आ जाएगा चार सौ इंटू में सात, दैट इज आपका अट्ठाईस सौ रुपए। और क्या आएगा, to calls, to calls in arrear. Sir arrear जो नहीं दिया तो चार रुपए नहीं दिया, तो चार सौ इंटू में चार, दैट इज आपका सोलह सौ। तो ये आ गया हमारा share forfeiture. मेरे हिसाब से इस एग्जाम्पल के बाद, क्योंकि अगर मुझे आप बोलो ना इस चैप्टर में ढेर एग्जाम्पल दो तो मैं देता जाऊँगा, आपका महीना भी निकल जाएगा, ख़त्म नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से जितना हमने ये किया है यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा share forfeiture का। एक्स में सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट में 400 आएगा, बाकी प्रीमियम तो दे दिया है एक्स ने। एक्स के डेबिट में 400 आएगा, नहीं जो दे दिया है बाकी प्रीमियम एक्स यहीं फेल हुआ है और लगातार फेल होता गया है, सिर्फ यहाँ नहीं फेल हुआ, एक्स यहाँ भी फेल हुआ है और यहाँ भी फेल हुआ है और लास्ट तक फेल हुआ है, ठीक है। तो इसलिए हमने लिया है सूरज, इसलिए लिया है मैंने, बिल्कुल arrear में प्रीमियम भी लेना है हमें। क्लियर है यहां तक? बढ़ा जाए आगे, क्या री इशू कर दिया जाए? ठीक है, री इशू करते हैं। चलिए री इशू करेंगे तो bank account debit, bank account debit. अब ध्यान से देखिएगा सर, 700 शेयर री इशू हो रहे हैं तो 700 शेयर कैसे बने? एक 200 जमा फिर से 200 प्लस 300, ये तीनों के मिला के हमने कितने में बेच दिए? 9 रुपए में। तो कितने होंगे? 60, तो सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री हंड्रेड। अब नुकसान है तो यहाँ share forfeiture account debit किया जाएगा। नुकसान किसका है? सर पहले वाले का भी नुकसान, दूसरे वाले का भी नुकसान, तीसरे वाले का भी नुकसान। यानी सर 200, मैं ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं कर रहा, टोटल 700 थे और इन सभी से एक एक रुपये का नुकसान हुआ तो दैट इज 700। और to to equity share capital, to equity share capital सात हजार, टू इक्विटी शेयर कैपिटल सात हजार। बताइए जवाब, बताइए। पहले फोर फीचर भी के बाद री इशू पे ध्यान दें, मैं लिख देता हूं, ये री इशू की एंट्री है, री इशू की एंट्री है। तो क्या री इशू में सभी बच्चों को क्लियर है? अब मजेदार चीज अब आएगा क्या, कैपिटल रिजर्व। मजेदार पॉइंट अब आने वाला है कैपिटल रिजर्व। चलिए अब बड़े ध्यान से, सारे दिमाग में जितनी बातें चल रही हैं आपके, सब बातों को अलग करो। क्या इसको समझाने के लिए मैंने बहुत ज़्यादा स्पेस रखा है। चलिए अब सबसे पहले ना हमारा कैपिटल रिजर्व का मतलब क्या होता है ये समझना। हमने शेयर्स को जब छीना और उससे जितनी कमाई हुई, और शेयर्स को जब दोबारा बेचा उससे जितने का नुकसान हुआ, उन दोनों के बीच में मैंने कुछ एक्स्ट्रा पैसा कमा लिए। जो पैसा कमाया जाता है इस तरीके का बोला जाता है ये नॉर्मल प्रॉफिट नहीं है, ये प्रॉफिट है कैपिटल प्रॉफिट। इसलिए इस पैसे को पी एंड एल में ना डाल के हम कैपिटल रिजर्व में डाल देते हैं। समझे बात? अब हम एक एक करके देख लेते हैं कि किससे कितना कितना पैसा छीना। तो हम देख लेते हैं कि एक्स भाई तेरे से मैंने कितना पैसा छीना, तो एक्स से जो हमने share forfeiture अमाउंट किया है कितना किया है, एक्स इधर आ जा 600, एक्स से कितने पैसे लिए 600। अब आ जाते हैं वाई से कितने लिए, वाई से वाई वाई 1500। अब आ जाते हैं हम जेड से कितने लिए, जेड से लिए मैंने ये रहा 2800। मैं इस पे आप सभी के थोड़ा सा समझने के लिए सर्कल भी लगा देता हूं सो that आपको क्लियर रहे, ठीक है, सो that आपको क्लियर रहे। एक तो सर ये है, सर एक ये है और सर एक ये है, ठीक है। ये सभी पैसे हमने share forfeiture किए हैं। अब री इशू की बारी करते हैं। हमारा जो कैलकुलेशन होता है ना, कैलकुलेशन री इशू का, दो तरीके से कैलकुलेशन होता है, एक तो डायरेक्ट उठा के माइनस कर देते हैं और एक पहले कन्वर्ट करते हैं फिर माइनस करते हैं। डायरेक्ट उठा के माइनस किसमें करते हैं, जिसके सारे शेयर री इशू हो गए हो, और कन्वर्ट किसका करके करते हैं, जिसके पार्टली शेयर री इशू हुए हो। समझ रहे हो आप? तो हमें अब पहले तो ये तय करना है कि सर हमें किसका डायरेक्ट माइनस करना है। तो सर जो एक्स था ना, इसका फुल री इशू हुआ था, इसका कितना री इशू हुआ था, फुल, तो इसमें कन्वर्ट ही नहीं करना। और दूसरा वाई है, इसका फुल नहीं हुआ, इसका पार्ट हुआ था, तो सर इसका प्रॉफिट कन्वर्ट करना है। और इसका भी क्या हुआ था सर, पार्ट हुआ था, तो कन्वर्ट करना है। तो कन्वर्ट करने का क्या तरीका है, और सभी को भी कन्वर्ट कर दो तो देखो इसका तो कन्वर्ट करना ही नहीं है सर। अगर बोलो सर कन्वर्ट करके दिखाओ तो कन्वर्ट लोग कर देते हैं, डिवाइडेड बाय 200 और गुणा में 200, तो जवाब तो वही आएगा ना 600, ठीक है ना। क्योंकि जब हम किसी नंबर को मान लेते हैं कि आपके 10 रुपए आपके पॉकेट में है और आप 5 टॉफी खरीदोगे तो कितने हो गए आपके, यानी 2 रुपए का एक टॉफी, यानी अल्टीमेटली देखा जाए तो 2 रुपए एक पे है। आपने ये सिक्स में, सेवन्थ में, फिफ्थ में ये सब करा हुआ है कि इतने लोगों की अगर इतनी इनकम है तो एक लोगों की कितनी इनकम होगी, सेम उसी तरीके से। चलिए सर इसमें कन्वर्ट करेंगे। जी हाँ, कमाई है 1500 और कितने शेयर्स पे, 300 पे, और री इशू कितने किए 200, तो यहां पे आ जाएगा सर हजार रुपए, यहां पे आ जाएगा हजार रुपए, यहां पे आ जाएगा हजार रुपए। अब इसको भी कन्वर्ट करना है, दैट इज आपका 2800 और डिवाइडेड बाय 400 शेयर है और इसके री इशू हुए 300, तो कितने आ गए 2100, कितने आ गए 2100, यानी टोटल हम बता बात करें तो 2100 रुपए हमारे आ चुके हैं इसके। तो ये ना जैसे मैं सिस्टमेटिक कर रहा हूं ना, तो स्टार्टिंग में सिस्टमेटिक करो, बाद में आप जैसे भी करना है आपको कर सकते हो। चलिए सर अब बात करते हैं नुकसान। अब बात करते हैं नुकसान की। नुकसान यानी सर नुकसान का मतलब क्या, लॉस। अब बात करते हैं किसकी हम, लॉस। सर एक्स से भी लॉस हुआ, एक्स के शेयर 200 शेयर बेचे और लॉस किस पे हो रहा है, री इशू पे। तो एक्स के 200 बेचे मैंने तो 200 का नुकसान, वाई के मैंने 300 बेचे तो इस पे भी एक रुपए का नुकसान 300, जेड के मैंने 400 बेचे, नहीं जेड के मैंने नहीं, इसके 200 बेचे हैं, इसके 200 बेचे हैं भाई 200, तो कितने का नुकसान, नुकसान 200 का। और इसके कितने बेचे मैंने? 300 तो कितने का नुकसान? 300 का। अब एक एक करके नेट इनकम निकाल लेते हैं अब। पहले ये समझ में आया? नेट में निकाल लेते हैं, नेट में। थोड़ा लंबा लेके जा रहा हूँ मैं, लेकिन समझ में आएगा आपको। एक्स से नेट कमाई, एक्स से नेट कमाई, फ़ायदा 600 नुकसान 200 यानी कितनी कमाई? 400। वाई से नेट कमाई, फ़ायदा हजार, नुकसान 200, 800। और जेड से नेट कमाई, फ़ायदा 2100 नुकसान 300, तो कितने? 1800। तो अब जो नेट कमाई आई ना, वो चार और आठ बारह, बारह तीन हजार। सर ये कमाई आ गई तो इसको उठा के भेज देंगे हम share forfeiture to capital reserve, और ये आएगा हमारा सर, ये आएगा हमारा कितना? तीन हजार रुपया, ये आएगा तीन हजार रुपए। सर इसका कोई डायरेक्ट करने का तरीका नहीं है? डेफिनेटली इसका डायरेक्ट करने का तरीका बताते हैं। डायरेक्ट कैसे करते हैं आप? आपकी टोटल कमाई कितनी है जोड़ लीजिए, ये तो करना ही पड़ेगा, इसमें डायरेक्ट नहीं जा सकते आप। आपकी टोटल कमाई कितनी है? सोलह सौ और इक्कीस सौ, कितने बनते हैं? सैंतीस सौ रुपए। आपकी कमाई सैंतीस सौ और नुकसान री इशू के टाइम पे सात सौ, तो डायरेक्ट कर सकते हैं सैंतीस सौ माइनस सात सौ और तीन हजार आ जाएगा। बताइए, मैंने देखो ये डिटेल में भी किया और डायरेक्ट भी बता दिया, किसी को कोई दिक्कत है तो बताइए। क्रेडिट चार सौ, सात सौ, सत्रह सौ, बच्चे ने एक्स का बताया चार सौ क्रेडिट, वाई का सात सौ क्रेडिट। पता नहीं आपने सोनिया कहीं मिस्टेक किया है मुझे लग रहा है। आप यहाँ देख के बताइए किसी को कोई डाउट तो, यहाँ तक बताइए किसी को कोई डाउट तो।